शिमला में आईजित होने जा रहे जहराम सरकार के दो साल के जशन में सिरमोर जीला से भी बड़ी संख्या में लोग हिसा लेंगे रैली के मद्य नजर नाहन बिजेपी मंडल की बैठक शिमला संसद्यक शेत्र के संगठन प्रभारी पुर्शोतम गुलेरिया की अध्यक्षता में आईजित हुई मीडिया से बात करते हुए गुलेरिया ने कहा कि सरकार सफलता पुर्वक दो साल का कारेकाल पूरा करने जा रही है जिसमें नाहन मंडल से करीब 800 कारेकरता मौजूद रहेंगे उन्होंने कहा कि आईजिन को लेकर भाजपा कारेकरता उत्साहित है इसमें प्रदेश भर से करीब 30,000 कारेकरता शिर्कत करेंगे पुर्शोतम गुलेरिया ने कहा कि 27 दिसंबर को हिमाचल प्रदेश देश का पहला धुआ रहीत राज्य बनने जा रहा है जिसकी घोशना केंद्रे गरी मंत्री अमिच शहा करेंगे उन्होंने कहा कि सीम जेराम ठाकों ने प्रदेश के अंतिम छोड में बैठे हर व्यक्ति की चिंता की है और हर घर में मुख्यमंत्री ग्रेणी सुविधा योजना के तहत मुफ्ट सिलेंडर पहुंचाया है भारती जनता पार्टी मंडल नहान की बैठक थी और लगवग इसमें 300 कारेकरताओं ने भाग लिया 27 तारीक को हिमाचल परदेश सरकार के जो सफलता पूर्वक दो वर्स का कारेकाल पूर्ण करने जा रही है उस उपलक्ष में नहान मंडल से 800 पलस कारेकरता वहाँ पे रहेंगे ऐसा टार्गेट लिया है और मुझे लगता जिस तरह से कारेकरतों में उत्सा है जोश है और अपनी सरकार की जो उपलब्दिया जो की अंतिम छोर पर बैठे व्यक्ति को प्रतेक्स तोर पर जिनको हम देख रहे हैं उनके कार्ण जो भारी उत्सा है इस 800 से कहीं हम ज़्यादा संख्या नहान मंडल से शिमला के एतिहासिक रिज मैदान पर 27 तारीक को पुछाएंगे और हिमाचल परदेश देश का पहला दूआ रहिच परदेश भी उस दिन बढ़ने जा रहा है माने अमिशा जी जिसकी गोशना करेंगे हमारे लिए गर्व और गौर्व की बात है जिस तरह से मुख्य मंतरी आदली जैराम ठाकुर जी की सरकार ने अंतिम छोर पर बैठा बैक्ती उसकी चिंता की है उसके सरकार से जुड़े हुए हर मुद्दे को सफलता पूर्वक इन दो वर्षों में उन्होंने सुल जाया है और दो वर्ष की उपलव दियां आम जन तक उस दिन पहुंचाएंगे और वहाँ पर जो कारे करता जिसमें लगवग 30-35 अजार कारे करता हिमाचल परदेश के हर कोने से बहाँ पर पहुंचने बाले हैं और अपने लोगपरिये नेता चाए अमिश्शा जी हो चाए जगद प्रकास नडड़ा जी हो माने मुख्यमंत्री जी हो उनके जो मार्ग दर्शन है उसको प्राप्त करने के लिए भारी उत्सा के साथ बहाँ पर पहुंचने बाले हैं उसी करम में आज ये नहन मंडल की बैठक थी और बहुत अच्छे से ये बैठक संपन हुई है लाइफ टाइम्स टीवी के लिए नहन सिसिती शर्मा की रिपोर्ट